31 जनवरी 2024 और ये लास्ट डेट है। अगर अभी तक आपने अपने Fastag का KYC अपडेट नहीं किया तो इस महीने की इकतीस तारीख के बाद आपका Fastag पूरी तरीके से बंद कर दिया जाएगा। और लास्ट वाले वीडियो में मैंने आपको ये भी बताया था कि कैसे आप ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीके से Fastag के KYC को अपडेट कर सकते हैं। अगर वो वीडियो नहीं देखा तो उस वीडियो को जरूर से देखेगा। मगर अभी भी कई लोगों को Fastag को अपडेट करने में यानी कि KYC अपडेट करने में काफी ज्यादा दिक्कतें आ रही है। अभी जो दिक्कतें मैं आपको बताने वाला हूं, हो सकता है कि आपको भी इनमें से कोई एक दिक्कत आ रही हो। सबसे पहले तो जिस बैंक के थ्रू आपने Fastag लेके रखा हुआ है उसी बैंक से ही आपको KYC अपडेट करना होगा। तो उस बैंक की लिंक ही नहीं मिल रही, मतलब पता ही नहीं चल रहा कि भाई उस बैंक के थ्रू हम KYC कैसे अपडेट करें। तो सभी बैंक की लिंक मैं आपको देने वाला हूं। और दूसरे नंबर पर यह है कि अगर आपने paytm के थ्रू Fastag लेके रखा हुआ है तो paytm के अंदर Fastag का KYC कैसे अपडेट करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। और तीसरे नंबर पर यह है कि अगर आप Fastag के KYC को अपडेट करने के लिए वेबसाइट पर लॉगिन करते हैं तो लॉगिन करने के लिए तो मोबाइल नंबर तो डाल देंगे, बट पासवर्ड आपको पता नहीं है। तो भाई पासवर्ड कैसे पता चलेगा, पासवर्ड तो हम भूल गए, तो कैसे आप पासवर्ड जान सकते हैं, भूले हुए पासवर्ड को कैसे वापस ला सकते हैं, वो भी मैं आपको तरीका बताऊंगा। और लास्ट में ये है कि अगर आप लॉगिन भी कर लेते हैं तो अब आपको चेक करना है कि भाई आपका Fastag का KYC अपडेट हुआ है या नहीं हुआ है, पेंडिंग है क्या है, तो वो कैसे जानेंगे वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। यानी कि सब कुछ आपको पता चल जाएगा एक सिंगल वीडियो के अंदर। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट यार पहले वीडियो को लाइक कर देना और ऐसे वीडियो अगर आप आगे भी देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मेरा नाम इरफान और आप देख रहे हैं I TECH. तो सबसे पहला जो तरीका है इसके लिए आपको गूगल क्रोम पे चले जाना है और यहाँ पर सर्च करना है Fastag लॉगिन। जो सबसे पहली वेबसाइट आपको दिखाई देती है उस पर क्लिक करके राइट साइड वाले लॉगिन वाले बटन पर क्लिक करके आप लॉगिन कर लें। बट यहाँ पर बात हो रही है बैंक के थ्रू लॉगिन करने की, वो काफी आसान तरीका होता है। तो यहाँ पर क्या करना है, जिस बैंक से आपने Fastag लेके रखा हुआ है उस बैंक का नाम आपको बस आगे लिखना है। जैसे कि अगर मेरा HDFC में अकाउंट है या फिर HDFC के थ्रू मैंने Fastag लेके रखा हुआ है तो मैं लिखूंगा HDFC Fastag login. जैसे लिखकर सर्च करूंगा सबसे पहले वेबसाइट दिखाई देगी, यहाँ पर मैं क्लिक करूंगा और आ जाऊंगा मैं HDFC के लॉगिन पेज पे। यहाँ पर लॉगिन करके तुरंत ही मैं मेरे Fastag के KYC को अपडेट कर सकता हूँ। बट अब आप कहेंगे यार मुझे यार ऐसा कोई गूगल क्रोम किसी वेबसाइट वेबसाइट पे नहीं जाना, कोई ऐप के थ्रू बताओ। तो यहाँ पर मैं आपको एक ऐप सजेस्ट करूंगा और इस ऐप की लिंक भी मैं आपको इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप इस ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं। इस ऐप को इंस्टॉल करने के बाद जैसे आप ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको एक बटन देखने को मिल जाएगा log on to bank portal. जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो कई सारी बैंक के नाम आपके सामने आ जाएंगे। अब जिस बैंक के थ्रू आपने Fastag लेके रखा हुआ है, सिंपल है उस बैंक पर क्लिक करें। जैसे कि अगर मैं बात करूं यहाँ पर कोटक महिंद्रा की, जैसे मैं यहाँ पर क्लिक करता हूं तो यहाँ पर एक पेज ओपन हो जाएगा और लॉगिन पे क्लिक करके मैं यहाँ पर लॉगिन करके फटाफट से Fastag के KYC को अपडेट कर सकता हूँ। बट सबसे बड़ी दिक्कत है यहाँ पर कि भाई लॉगिन तो कर ले बट पासवर्ड याद नहीं है, वो कैसे पता लगाए उसके बारे में बताओ। बट वो भी बता देता हूँ। बट अभी एक और चीज़ बाकी है वो मैं आपको मतलब फटाफट से बता दूंगा, और वो है paytm को लेकर। देखो, अगर आपने paytm से FasTag लेके रखा हुआ है तो paytm के अंदर FasTag के KYC को कैसे अपडेट करना है, तो सिंपल है, अपने paytm ऐप को ओपन कर लें, सर्च बार ऊपर दिखाई देगा, यहाँ पर आपको सर्च करना है KYC। जैसे आप सर्च करेंगे तो यहाँ पर नीचे आपको एक बटन देखने को मिल जाएगा KYC status के नाम से। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और अगर आपने paytm से FasTag लेके रखा हुआ है और आपने ऑलरेडी KYC किया हुआ है तो यहाँ पर आपको कंप्लीट बताएगा, और अगर आपने KYC नहीं किया हुआ है तो पेंडिंग बताएगा या फिर KYC आपको करना होगा। तो देखिए यहाँ पर मुझे एक वीडियो कॉल के थ्रू KYC करने के लिए कह रहा है और सिंपल मैं प्रोसेस पे क्लिक करूंगा तो एक सिंपल वीडियो कॉल के थ्रू मैं मेरे KYC को अपडेट कर सकता हूं। बट ध्यान ये रखना कि आपको अपना आधार कार्ड जो है हाथ में रखना होगा, क्योंकि जो वीडियो कॉल होता है इसमें आपको आधार कार्ड ऐसे बताना होता है। तो सिंपल एक वीडियो कॉल के थ्रू आप अपने KYC को यहां से अपडेट कर सकते हैं। तो paytm वालों के लिए तो भाई काफी ज्यादा इजी प्रोसेस यहां पर दिया गया है। अब बात करते हैं लॉगिन के बारे में। तो लॉगिन करने के लिए सिंपल है, आपको इस ऐप को इंस्टॉल करना होगा, जो कि मैंने आपको पहले ही बता दिया कि ऐप की लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ऐप को इंस्टॉल करने के बाद जैसे आप इसे ओपन करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब लॉगिन कहाँ से करना है, सिंपल आपको जाना है log on to bank portal से, क्योंकि बैंक पोर्टल के थ्रू ही आप लॉगिन करेंगे तभी आप प्रॉपर KYC कर पाएंगे। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे काफ़ी सारे बैंक के जो नाम है आपके सामने आ जाएंगे। अब जिस बैंक के थ्रू आपने FasTag लेके रखा हुआ है उसी बैंक को आपको क्लिक करना है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर हम कोटक महिंद्रा बैंक को सिलेक्ट करते हैं, क्योंकि इसी बैंक के थ्रू हमारे KYC अभी फिलहाल मुझे करना है, ठीक है। तो कोटक महिंद्रा बैंक पर मैं जैसे क्लिक करूंगा यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। लॉगिन पे क्लिक करूंगा और यहाँ पर मैं यूजर नेम से भी लॉगिन कर सकता हूं अगर मुझे पता है तो, अगर नहीं है तो मोबाइल नंबर से यहाँ पर मैं लॉगिन कर लेता हूं। आपको वही मोबाइल नंबर डालना होगा जिससे आपका FasTag काम करता है। अच्छा, मोबाइल नंबर डालने के बाद सिंपल है, आपको यहाँ पर एक कैप्चा कोड भरना है। उसके बाद यहाँ पर बारी आती है पासवर्ड की। अब पासवर्ड तो हमें पता नहीं है, तो सिंपल है, हम यहाँ पर फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हम वही मोबाइल नंबर यहाँ पर एंटर करेंगे जिस मोबाइल से हमारा FasTag चल रहा है, और एंटर करने के बाद यहाँ पर एक अलग से पॉपअप विंडो जो है आ जाएगा। अब जो है हमें OTP डालना है, OTP हमारे नंबर पे आ जाएगा। सिंपल है, हम OTP यहाँ पर ऐड करते हैं और उसके बाद हम यहाँ पर न्यू पासवर्ड जनरेट कर लेंगे। तो फटाफट से मैं न्यू पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड जो है वो जनरेट कर लेता हूँ, और करने के बाद सिंपल है मैं यहाँ पर कर देता हूँ सक्सेसफुल। और यहाँ पर अब आ जाते हैं हम वापस से मेन पेज पर। अब देखिए पासवर्ड तो हमारा बदल चुका है, अब हमें पता भी चल चुका है। तो जैसे मैं यहाँ पर मोबाइल नंबर डालूंगा और लॉगिन करने के लिए यहाँ के सबमिट करूंगा, इसके बाद जो भी पासवर्ड मैंने चेंज किया है वो पासवर्ड मैं यहाँ पर एंटर करूंगा, कैप्चा कोड डालूंगा और लॉगिन करूंगा ना, तो एक बार फिर से ये कहेगा कि भाई आप पासवर्ड अपडेट कर लो, ठीक है, एक बार फिर से ये कहेगा, ठीक है, लॉगिन करने के बाद। चलो ठीक है, एक बार फिर से कर लेते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो जो ओल्ड पासवर्ड हमारा था, जो हमने लास्ट टाइम अपडेट किया था, वो हम अपडेट कर देते हैं, और जो न्यू पासवर्ड है उसे एक बार डाल देते हैं, एक बार नया बना लेते हैं भाई, कोई दिक्कत की बात नहीं है। दोबारा से हम आ जाते हैं मेन पेज पर और यहाँ पर वापस से हम लॉगिन करेंगे। पासवर्ड अब प्रॉपर हमने अपडेट कर लिया है तो अपडेट करेंगे, कैप्चा कोड डालेंगे और आ चुके हैं हम सीधे सीधे डैशबोर्ड पे। भाई हम अब डैशबोर्ड पे आ गए। अब यहाँ पर अब आप देख सकते हैं आपको KYC अपडेट करना है और बाकी की सारी चीज़ें करनी हो, सारी चीज़ें मतलब सब कुछ यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। डैशबोर्ड आपका आ चुका है। मैं आपको एक और ऑप्शन दिखा देता हूँ, जैसे कि आपको देखना है कि भाई आपका KYC अपडेट हुआ है या नहीं हुआ है, वो कैसे पता लगेगा, ठीक है। तो सिंपल है, आपको राइट साइड पर तीन लाइन दिखाई देगी, आपको इस तीन लाइन पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कई सारे ऑप्शन आ जाएंगे। अब देखो हड़बड़ी नहीं करनी है, आपको जाना है यहाँ पर माई प्रोफाइल में। अब यहाँ पर देखिए कई सारे ऑप्शन है, माई प्रोफाइल में मैं जा रहा हूँ। माई प्रोफाइल में जाने के बाद यहाँ पर सारी सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन है तो मैं वो नहीं ब्लर कर रहा हूँ उसे। अच्छा, हमें जाना है यहाँ पर KYC में। KYC में जाने के बाद आपको यहाँ पर आपका मतलब पूरा कच्चा चिट्ठा दिखाई देगा, आपका नाम, एड्रेस, समथिंग सब कुछ। और यहाँ पर आप देख सकते हैं KYC स्टेटस अभी फिलहाल मेरा पेंडिंग है, ठीक है, अभी ये पेंडिंग है। अब ये क्या होता है ना कि कुछ बैंक ऐसी होती है जिसमें फैसिलिटी नहीं होती ऑनलाइन उसे अपडेट करने की, तो उसके लिए आपको बैंक में जाकर ही ऑफलाइन ही प्रॉपर करना पड़ेगा। और कुछ बैंक में ऑनलाइन फैसिलिटी होती है तो फटाफट से वहाँ पे ऑनलाइन हो जाता है। अब देखो KYC अपडेट होने में टाइम लगता है और फिलहाल अभी सर्वर इतने मतलब मतलब हैवी हो चुके हैं कि अगर आप अपडेट करने के लिए रखेंगे तो हो सकता है कि एक दो दिन निकल जाए। तो ट्राई करके देख लो। इसी तरह से आप पासवर्ड भी चेंज कर सकते हैं, लॉगिन भी कर सकते हैं और अपने KYC सॉरी FASTag के KYC के स्टेटस को चेक भी कर सकते हैं। बड़ा ही आसान तरीका है, जरूर से चेक कीजिएगा। और हाँ, वीडियो को शेयर करना अपने खास तौर पर उन दोस्तों को जिनके पास अपना एक व्हीकल है, क्योंकि उनके पास व्हीकल है तो सिंपल है, उनके पास FASTag भी होगा और FASTag है तो भाई उन्हें अपने KYC से उसे अपडेट करना होगा। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, वीडियो को लाइक करना और ऐसे वीडियो अगर आप आगे भी देखना चाहते हैं तो सिंपल है चैनल को सब्सक्राइब करना। तब तक ध्यान रखना दोस्तों, टेक केयर, बाय।